हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने लेकर आ गए हैं mathematics, बेसिक mathematics है। mathematics बोल सकते हैं कि gtu डिप्लोमा का ये फर्स्ट सेम का mathematics है। mathematics ही है, कई बार बेसिक भी इसका नाम आ जाता है। तो ऐसे जो क्वेश्चंस हैं जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं कि find the value of third order determinant, तो वो कैसे हम फाइंड आउट करते हैं वो क्वेश्चंस को हम यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। तो आपके सामने ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का determinant कैसे फाइंड आउट करेंगे जो आपके सामने दिख रहा है वो चीजें मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि ताकि आपको समझ में आ सके। जैसे इसका सोल्यूशन किस तरीके से करेंगे तो मैं यहाँ पर आपको डिटेल में बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर सबसे पहले क्या कर देना है, सोल्यूशन यहाँ पे लिखना है, ठीक है। और जो ये क्वेश्चन है एक बार पहले लिख लेना है। कैसे लिखेंगे, ये फाइव है, ये थ्री है, ये माइनस वन है, four zero zero six one two, ठीक है, इस तरीके का। अभी इसका determinant फाइंड आउट करना है तो ये वाला जो आपके सामने टर्म दिख रहा है ना, ये जिसके पास एरो मैंने घुमा के रखा, इसको सबसे पहले प्लस में रखना। साइन आपको इसके प्रीवियस वाले वीडियोज में भी मैंने बताए थे, इसको पहले प्लस में रखिए। देखिए ये पहला वाला प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर minus, plus, minus, plus, minus, plus. ये हमने को फैक्टर निकालने के टाइम पे भी बताया था, ठीक है। उसके बाद हमारे पास लिखते हैं इस वाले छोड़ के माइनर क्या आएगा, इस वाले टर्म के लिए माइनर क्या आएगा, तो ये आएगा जीरो जीरो वन टू। ये अगर माइनर नहीं पता है तो एक बार ध्यान से आ, मेरे प्रीवियस वाले वीडियो देख लीजिएगा। फिर उसके बाद से दूसरा वाला क्या आएगा, माइनस थ्री आ जाएगा। और थ्री वाले का जो माइनर आएगा, जो थ्री का माइनर है वो क्या आएगा, फोर आएगा, जीरो आएगा, सिक्स आएगा और टू आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद माइनस वन आ जाएगा, क्योंकि प्लस वाला टर्म होता है तो माइनस वाला आ गया। और फिर बाद में इसका जो माइनर है वो कौन सा आ जाएगा, फोर जीरो सिक्स और वन, ये है, ठीक है। अब माइनर को कैसे सॉल्व करना है वो मैंने बताया था। ये तो फाइव है, माइनर को सॉल्व कैसे करते हैं, इसका पहले मल्टीप्लीकेशन और माइनस रख के इसका मल्टीप्लीकेशन, तो जीरो टू जा जीरो और माइनस वन जीरो जा जीरो, ठीक है। फिर यहाँ माइनस थ्री है। अब यहाँ देखिए फोर टू जा, ये देखिए फोर टू जा एट पहले लिखोगे, फिर माइनस लिखोगे, सिक्स जीरो जा जीरो हो गया। फिर ये माइनस वन है। अब यहाँ पे देखिए फोर वन जा फोर और फिर सिक्स जीरो जा जीरो, तो ये आपके सामने आ रहा है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ तो जीरो आ गया और जीरो का फाइव में मल्टीपल करेंगे तो जीरो आ जाएगा। यहाँ पे देखिए सिर्फ एट बच रहा है और यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, ठीक है, तो ये माइनस हो जाएगा और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर हो गया। अब यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, तो प्लस माइनस माइनस हो गया और वन फोर जा फोर हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए दोनों का सेम साइन है तो माइनस आ जाता है। जब सेम साइन रहता है ना तो साइन वही रहती है, और इन दोनों को ऐड कर देते हैं। तो 24 और 4 ऐड करके कितना हो गया? 28 हो गया, ठीक है। तो इसका determinant कितना आ गया? 28 आपके सामने इसका determinant आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। एक्सपेक्टेशन करता हूं कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन मैं लेता हूं, जिसे कि ताकि आपको और आसानी से समझ में आ सके, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन हम ले लेते हैं और आपके सामने ना थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चंस ले रहा हूं, ठीक है। करना उसी तरीके से, लेकिन इसमें क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। इसके जो क्वेश्चंस बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं कि solve the following solve the following equation. यहाँ इक्वेशन को सॉल्व करना है, ठीक है। और क्या है इक्वेशन? आपके सामने इक्वेशन ऐसे दिया हुआ है, A one minus two four four two, फिर बाद में वन थ्री वन, ये लाइन को थोड़ा मैं आगे कर देता हूँ, और इक्वल टू जीरो दिया है। अब इसको सॉल्व करना है, ठीक है। इसको क्या करना है? सॉल्व करना है। तो सेम पहले मैंने बताया था आपको, सेम उसी तरीके से रिपीट उसको लिख देना क्वेश्चन में, A one minus two one sorry four है, फोर फोर टू है, वन थ्री वन है, और इक्वल टू क्या है? जीरो है। अब इसी क्वेश्चन को आपको यहाँ पर सॉल्व करना है, तो कैसे करते थे, जैसे मैंने आपको बताया था, पहले ए लिखना है, फिर उसका determinant क्या हो जाएगा, फोर टू माइनर, माइनर लिख रहा हूं मैं, ठीक है, माइनर लिख रहा हूं, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया तो एक बार मैं इसको साफ कर लिया, ठीक है। ए के लिए ए वाले का जो कॉलम है, ए वाले का जो रो है उसको हटा दीजिए और बचता क्या है, फोर टू और थ्री वन, ठीक है। उसके बाद से माइनस वन आएगा क्योंकि माइनस सिंबल रहता है, और यहाँ पर है वन, ठीक है। इसका माइनर क्या हो जाएगा, तो फोर टू हो जाएगा और वन वन हो जाएगा। फिर उसके बाद से नेक्स्ट है माइनस टू, ठीक है, उसका क्या हो जाएगा, फोर फोर और वन थ्री हो जाएगा। ये है, इसको सॉल्व करते हैं, इक्वल टू जीरो लिख देंगे, इक्वल टू जीरो है। अब देखिए ए है यहाँ पे, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेंगे इससे तो क्या हो जाएगा, फोर वन जा फोर, फिर माइनस, फिर इसका करेंगे टू थ्री जा सिक्स हो गया, फिर यहाँ माइनस वन है, यहाँ पे फिर बाद में क्रॉस मल्टीप्लाई फोर वन जा फोर और वन टू जा माइनस करके वन टू जा टू हो जाता है। फिर यहाँ पे आपके सामने माइनस टू है और यहाँ पे देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व माइनस और इसका मल्टीप्लीकेशन वन फोर जा फोर। ये मैं लाइनिंग बना रहा हूँ क्रॉस का, वो आपने नहीं बनाना है, आपको डायरेक्ट सॉल्व करना है। मैं तो समझाने के लिए बना रहा हूँ। अब देखिए फोर माइनस सिक्स आ रहा है minus two, minus two into A करेंगे तो माइनस टू ए आ जाएगा। फिर बाद में यहाँ पे देखिए फोर माइनस टू टू आ रहा है, टू का माइनस वन के साथ करेंगे तो माइनस टू आ गया। फिर यहाँ देखिए ट्वेल्व माइनस फोर कितना होगा, एट, एट यहाँ प्लस में है और ये माइनस है तो माइनस होगा, और एट टू जा कितना हो गया, सिक्सटीन इक्वल टू ज़ीरो। अब यहाँ पे देखिए माइनस टू ए, ए वाला किसी और के साथ प्लस माइनस होगा नहीं, क्योंकि ए का ए रहेगा तो उसी के साथ ऐड होगा। ये नंबर हैं, ये आपस में हो सकते हैं। देखो माइनस टू और माइनस सिक्स दोनों सेम साइन रहते हैं तो साइन वही रहता है और दोनों को ऐड कर देते हैं। तो टू और सिक्सटीन कितना हो गया, एटीन हो गया। कितना हो गया, एटीन हो गया, इक्वल टू ज़ीरो हो गया। अब यहाँ माइनस टू ए है, ये माइनस एटीन इस तरफ आ जाएगा तो कितना हो गया, प्लस एटीन। और फिर ये माइनस टू मल्टीपल है तो इस तरफ लाएँगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, माइनस टू डिवाइड कर देंगे तो ए की वैल्यू कितनी आ जाती है, ए की वैल्यू आ गई माइनस नाइन। तो ये आपके सामने सॉल्यूशन इस तरीके से करते हैं तो ये इस तरीके से सॉल्यूशन आपके सामने आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे सॉल्व द फॉलोइंग वाले क्वेश्चंस आएँगे तो इसी तरीके से करना है। देखो ये मैंने लाइन बनाया ना, ये वाला जो लाइन बनाया मैंने, अगर आप ये लाइन देख रहे हैं बीच में लाइन बनाया ताकि ये नीचे मेरे जगह नहीं था इसलिए मैं इस साइड लाइन बना के इधर सॉल्व कर लिया। वैसे आपके पास भी जगह ना हो तो ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, बाकी आप नीचे ही रख के इसको सॉल्व करते रहेंगे, ठीक है। बात मेरी समझ में आ गई होगी, ठीक है। कुछ और क्वेश्चंस भी ले सकते हैं, जैसे मैं एक और क्वेश्चंस लेता हूँ, ठीक है। एक और क्वेश्चंस आपके सामने रख के और उसको सॉल्व करके बताता हूँ कि ताकि आपको और आइडिया मिल सके, ठीक है। चलिए मैं एक और क्वेश्चन ले लेता हूँ और इस क्वेश्चन को भी यही बोला है सॉल्व द फॉलोइंग. क्या बोलेगा, सॉल्व द फॉलोइंग. आपके सामने डिटर्मिनेट मैं लिख देता हूँ, डिटर्मिनेट ये है, थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का ले रहा हूँ, x माइनस वन, फिर यहाँ पे टू है और यहाँ पे वन है, फिर उसके बाद से यहाँ पे x है और फिर यहाँ पे वन है और यहाँ पे x प्लस वन है, फिर यहाँ पे वन है, यहाँ वन है, यहाँ ज़ीरो है, ठीक है, और इक्वल टू ज़ीरो है। तो इस क्वेश्चन को अगर आपको सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करेंगे। अच्छा यहाँ पर ज़ीरो नहीं है, फोर है, चलिए मैं फोर कर लेता हूँ, यहाँ पर है फोर, ठीक है। तो कोई भी वैल्यू रहेगा उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको सॉल्व करने का जो तरीका है वही उसी तरीके से आप ये सॉल्व करेंगे। सेम ये वाले को पहले रखेंगे x माइनस वन, ठीक है, ब्रैकेट जरूर बना लेंगे इस तरीके के अगर सम जैसे हो तो। और फिर बाद में माइनर में क्या लिखेंगे, देखिए ये वन हो गया, फिर यहाँ पे x प्लस वन, फिर यहाँ वन है और ज़ीरो। आपको पता चल रहा होगा कि मैं ये क्यों बना रहा हूँ, ये बनाने की इसलिए जरूरत होती है, यहाँ माइनस आता है और यहाँ पे है टू, ये टू, ठीक है। फिर बाद में इसका माइनर क्या होगा, तो ये x होगा, फिर आगे x प्लस वन आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ वन आ गया, यहाँ ज़ीरो आ गया, ठीक है। और फिर दूसरा वाला है प्लस वन, उसके माइनर क्या होंगे, x है, वन है, यहाँ वन है, यहाँ वन है, और इक्वल टू फोर है, ठीक है। सेम जैसे सॉल्व करते थे वैसे करेंगे। यहाँ पे है x माइनस वन, अब देखिए वन ज़ीरो जा ज़ीरो, इसका अगर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्या हो गया, वन ज़ीरो जा ज़ीरो, फिर माइनस होता है, और one into x plus one का मल्टीपल करेंगे तो एक्स प्लस वन ही आएगा, लेकिन बी यहाँ आगे माइनस है तो दोनों साइन क्या हो जाएँगे, माइनस हो जाएँगे। ये बहुत खास करके ध्यान में रखना है। फिर यहाँ माइनस टू, अब इसको करेंगे, देखो एक्स ज़ीरो जा ज़ीरो, फिर माइनस होता है, फिर वन का इससे करोगे तो माइनस एक्स माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। ये ब्रैकेट लगा देते हैं, यहाँ प्लस वन का देखेंगे, फिर बाद में यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स वन जा एक्स और यहाँ वन वन जा वन हो गया, इक्वल टू फोर हो गया। अब आगे इसको सॉल्व करके लिखते हैं, एक्स माइनस वन है और यहाँ पे क्या है, माइनस अगर कॉमन कर लें तो एक्स प्लस वन हो जाएगा, माइनस अगर कॉमन कर लिए तो एक तो एक्स माइनस वन है, यहाँ पे एक्स प्लस वन हो जाएगा, तो इसका सॉल्यूशन क्या होता है, पहले का स्क्वायर माइनस दूसरे वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही आएगा। फिर यहाँ माइनस टू है और यहाँ बचा है माइनस एक्स और माइनस वन, फिर यहाँ पे प्लस वन है और आया है x minus x minus one, ठीक है, प्लस वन है इक्वल टू फोर है। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा और ब्रैकेट को तोड़ते हैं, यहाँ पे हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस वन हो गया। फिर इसको करेंगे, देखो माइनस और माइनस प्लस हो गया और two into x two x हो गया, ये माइनस और माइनस प्लस हो गया और टू वन जा टू हो गया। यहाँ पे प्लस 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 रहेगा और वन इंटू एक्स एक्स हो गया, फिर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और वन वन जा वन हो गया, इक्वल टू फोर आ गया। अब यहाँ पे देखिए पहला जो आ रहा है वो एक्स स्क्वायर आ रहा है, एक्स वाला टर्म देखोगे तो एक ये एक्स वाला है और एक ये एक्स है, दोनों प्लस है तो जुड़ के क्या हो जाएँगे, थ्री एक्स हो गया। अब नंबर देख लीजिए, यहाँ वन है यहाँ टू है, या तो कट कर सकते हैं, ये प्लस वन और ये माइनस वन कट गया, ठीक है, बचा यहाँ टू है, ये प्लस फोर इस तरफ आ जाएगा, अगर प्लस फोर इस तरफ आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस फोर को इस तरफ ला देंगे तो माइनस फोर हो जाएगा, और माइनस फोर और ये प्लस टू करके तो माइनस टू आ जाएगा और इक्वल टू क्या हो गया, ज़ीरो। तो ये आपके सामने जो आ गया ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया, ठीक है। अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, जब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, अभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने भी आना चाहिए, ठीक है। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है ये आपको सॉल्व करने आना चाहिए, ठीक है। अब ये सॉल्व अगर कर लेते हैं तो समझिए कि फिर बाद में आपके सामने।
आई थिंक मेरे ख्याल से कहीं कोई मिस्टेक हुआ क्या? अच्छा ये माइनस एक्स स्क्वायर है, थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हुआ, ये माइनस एक्स स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पे आ गया ये माइनस है, ठीक है। अभी तक तो कमेंट भी हो जाएगा, हो गया होगा। आप लोग बहुत स्पीड में बहुत अच्छे से ध्यान देते हैं, ठीक है। अगर मैं माइनस को अगर कॉमन ले लूँ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये? एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है, माइनस को सब में मल्टीपल कर दिया तो ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, और यहाँ पर भी ये माइनस वाला प्लस हो गया। तो आपके सामने ये क्वेश्चंस आ गए, x square minus three x plus two. और जब इसको सॉल्व करेंगे ना तो आपका x की वैल्यू दो आएगी। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर बता देता हूँ, इतनी जगह में है ये x square minus three x plus two equal to zero. इसको सॉल्व करने के लिए देखो, ये वाला जो आपके पास टू है ना, ये टू को ऐसे दो प्रोडक्ट बनाओ जिनका मल्टीप्लीकेशन टू आए, लेकिन एडिशन क्या है, थ्री आए। तो टू वन या टू, टू और वन करोगे तो थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर हो गया एक्स स्क्वायर, इसको माइनस टू एक्स कर लो और माइनस एक्स कर लो, तो ये एडिशन थ्री एक्स हो जाएगा। इसको स्प्लिट अप फॉर्म भी बोला जाता है। अब ये दोनों में से एक्स कॉमन कर लो तो एक्स माइनस टू आ जाएगा, और इन दोनों में माइनस वन कॉमन कर लो तो एक्स माइनस टू आ जाएगा। अब इन दोनों में देखो, एक तो एक्स माइनस टू कॉमन आ रहा है और एक यहाँ से एक्स बचा, यहाँ से माइनस वन बचा। तो यहाँ से x minus two equal to zero करोगे तो एक्स की वैल्यू एक टू आ गई, और x minus one equal to zero करोगे तो एक्स की वैल्यू वन आ जाएगी। तो इस तरीके से एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो बेहतर तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। तो ऐसे ही आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है और जो भी आपके डाउट होते हैं वो कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है। ऐसे ही डिटरमिनेंट के क्वेश्चंस मैं कराते रहूँगा और बहुत ही जल्दी धीरे-धीरे मैं आपको पूरा कंप्लीट पोर्शंस कराने का प्रयास करूँगा। थोड़ा सा बीच में प्रॉब्लम्स आ गए थे और छोटा सा एक्सीडेंट की वजह से मैं वीडियोज नहीं बना पा रहा था, लेकिन अभी ट्राई करूँगा कि जल्दी से जल्दी आप लोग के अच्छे से अच्छे वीडियोज कंटेंट तैयार करके और आप तक प्रोवाइड करें। तो अभी के लिए धन्यवाद।